जय श्री राम, राधे राधे दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे ram navami 2024 में कब है ram navami 2024 शुभ मुहूर्त, ram navami puja का शुभ मुहूर्त, महत्व, पूजा की विधि और ram navami के दिन जरूर करें ये विशेष उपाय। वाल्मीकि रामायण के अनुसार भगवान विष्णु के सातवें अवतार प्रभु श्री राम का जन्म चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि, कर्क लगन, अभिजीत मुहूर्त और पूर्ण वसु नक्षत्र में हुआ था। प्रभु राम के जन्मदिन को ram navami के रूप में हर वर्ष देश विदेश में बड़े ही धूमधाम के साथ मनाई जाती है। इस दिन चैत्र नवरात्रि का आखिरी दिन होता है, यानी नौ दिनों तक नवरात्रि पर शक्ति की उपासना की जाती है और फिर नवरात्रि के नौवें दिन धूमधाम के साथ मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु राम का जन्मोत्सव मनाया जाता है। इस वर्ष ram navami पर बहुत ही शुभ योग बन रहा है। रवि योग में ram navami का त्योहार मनाया जाएगा। ज्योतिष शास्त्र में रवि योग को बहुत शुभ माना गया है। इस योग में सूर्य का प्रभाव होने से सभी तरह के कष्टों से मुक्ति मिल जाती है। रवि योग में धर्म, कर्म और पूजा पाठ करने से जीवन में सफलता और मान सम्मान की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं इस साल यानी कि 2024 में ram navami कब है। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र माह के शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि 16 अप्रैल को दोपहर एक बजकर तेईस मिनट से आरंभ होगी और 17 अप्रैल 2024 को दोपहर तीन बजकर चौदह मिनट पर खत्म हो जाएगी। उदया तिथि के आधार पर ram navami का पर्व 17 अप्रैल को मनाई जाएगी। ऐसे में ram navami का मध्याह्न पूजा का शुभ मुहूर्त ग्यारह बजकर दस मिनट से लेकर एक बजकर तैतालीस मिनट तक रहेगा। ram navami के दिन बनने वाले शुभ मुहूर्त विजय मुहूर्त दोपहर दो बजकर चौंतीस मिनट से तीन बजकर चौबीस मिनट तक, गोधूली मुहूर्त शाम छह बजकर सैंतालीस मिनट से सात बजकर नौ मिनट तक, रवि योग पूरे दिन रहेगा। ram navami puja vidhi। ram navami के दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान के बाद सूर्य देवता को तांबे के लोटे से अर्घ दे, भगवान को पीले रंग के फूल, वस्त्र, चंदन आदि पूजन सामग्री चढ़ाए। भोग में तुलसी पत्र डालकर प्रसाद अर्पित करे। श्री राम और श्री रामचरितमानस की पूजा करे। मंत्र का 108 बार जाप करे। घर की छत पर ध्वजा लगाए और फिर घर में सुंदरकांड का पाठ करे। ram navami पर नवरात्रि का समापन होता है। ऐसे में इस दिन हवन करना ना भूले। परिवार सहित सभी देवी देवताओं के निमित्त हवन कुंड में आहुति दे, फिर अंत में आरती करे।
Ram Navami के दिन किए जाने वाले कुछ विशेष उपाय। Ram Navami के मौके पर समीप स्थित किसी राम मंदिर में जाए और वहां जाकर पहले भगवान श्री राम की पूजा करे और केसरिया रंग ध्वज मंदिर के पुजारी को दे। संभव हो तो इसे अपने सामने ही मंदिर के शिखर पर लगवाए, नहीं तो पुजारी से पास रखकर उचित समय आने पर लगाने को कहे। इस उपाय से आपकी कई समस्याओं का समाधान हो सकता है। Ram Navami पर भगवान श्री राम और देवी सीता का अभिषेक गाय के कच्चे दूध से करे। इस दूध में थोड़ी सी केसर भी मिला ले। केसर मिश्रित दूध से श्री राम और देवी सीता का अभिषेक करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस उपाय से धन लाभ के योग भी बनते हैं। अभिषेक करते समय श्री राम के मंत्रों का जाप भी करते रहे। Ram Navami पर अपने घर पर ही या किसी राम मंदिर में जाकर पहले भगवान श्री राम की विधि विधान से पूजा करें और बाद में इस मंत्र का जाप करें। कम से कम पांच माला करें। एक माला यानी 108 बार जाप। इस उपाय से आपकी हर मनोकामना पूरी हो सकती है। तो मंत्र है श्री राम राम रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्त्र नाम तंतुल्यम राम नाम वरानने।